हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल यूपी BoardClasses में। तो बच्चों, जैसा आपको पता है कि हम इस चैनल पर क्लास टेंथ की सामाजिक विज्ञान, विज्ञान और गणित के जो एमसीक्यूज़ हैं उसको करा रहे हैं। हम इसी चैनल पर जो मैथमेटिक्स है उसके पीवाईक्यू सॉल्व कर रहे हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर रहे हैं। तो बच्चों, अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने कुछ नहीं पढ़ा है तो ये आपके लिए राइट प्लेटफॉर्म है, आप तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम एग्जाम तक आपकी बहुत अच्छी प्रिपरेशन कराने वाले हैं। बच्चों, अगर आपको इसका पीडीएफ प्राप्त करना है तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा देंगे। बच्चों, आज हम सामाजिक विज्ञान के टॉप Important Question लेकर आए हैं, क्योंकि आपको पता है बोर्ड एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए एमसीक्यूज। हम एमसीक्यूज का सेशन सामाजिक विज्ञान और विज्ञान का एमसीक्यूज का सेशन करा रहे हैं और मैथमेटिक्स के पीवाईक्यू सॉल्व कर रहे हैं, प्रीवियस के क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। बच्चों, अगर अभी तक आपने कुछ नहीं पढ़ा है तो रियल मानिए आपके लिए राइट प्लेटफॉर्म है, आप तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एग्जाम तक अगर, अगर आप हमसे कनेक्टेड रहेंगे तो बच्चों आप बहुत अच्छा करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों आज का। तो बच्चों, ये हमारा जो चैप्टर है वो चैप्टर नंबर थर्ड है, भारत में राष्ट्रवाद। इससे पहले हम दो चैप्टर के एमसीक्यूज कवर कर चुके हैं, अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो आप जाकर उनको देख सकते हैं। और एमसीक्यूज आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है बच्चों ट्वेंटी मार्क्स का आपका जो है ओएमआर वाला कार्य आने वाला है और फिफ्टी मार्क्स का आपका रिटर्न आने वाला है। तो चलिए बच्चों पढ़ते हैं हम आज का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, स्वराज पार्टी के अध्यक्ष कौन थे? तो बच्चों हम आपको बता दें स्वराज पार्टी के जो अध्यक्ष थे वो आपके चित्तरंजन दास थे। बच्चों ये जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि ये वही क्वेश्चन है जो रिपीटेटिव होते हैं या बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। साइमन कमीशन भारत कब पहुंचा? तो बच्चों हम आपको बता दें साइमन कमीशन भारत 1928 में आया था और साइमन कमीशन बना कब था? तो 1927 में बना था, ये भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों आज का। हिंद स्वराज पुस्तक किसने लिखी? हिंद स्वराज पुस्तक किनके द्वारा लिखी गई? तो बच्चों हम आपको बता दें महात्मा गांधी जी के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई थी। तो आपका option D is the right answer. Next question, Commonweal तथा न्यू इंडिया का प्रकाशन किस किसने किया? किसने किया होगा बच्चों, ये किसने किया? तो अगर हम न्यू इंडिया की बात कर लें और कॉमनवेल की बात कर लें तो ये जो एनी बेसेंट है उनकी ये दोनों पुस्तकें हैं। और अगर केसरी और मराठा पूछ लें तो वो आपकी बाल गंगाधर तिलक की होंगी। तो बच्चों दोनों ही याद रख लीजिएगा, या फिर आप क्या करिएगा कहीं लिख लीजिएगा, क्योंकि एग्जाम में ये सारे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। बच्चों आपको इसका पीडीएफ प्राप्त करना है तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में, गदर पार्टी के प्रमुख नेता थे? तो लाला हरदयाल जो थे वो आपके गदर पार्टी के प्रमुख नेता थे। और जो गदर पार्टी थी उसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1913 में गदर पार्टी की स्थापना हुई थी। और अगर स्वराज पार्टी की कहेगा तो आप कहेंगे 1923 में। तो बच्चों ये क्वेश्चन लिखते हुए चलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, खलीफा पद की समाप्ति तुर्की में कब संपन्न की गई? तो हम आपको बता दें बच्चों, ये की गई थी 1924 में। जो खलीफा का पद था उसको हटा दिया गया था। और बच्चों आपको बता दें कि जो 1919 था उसमें जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। नेक्स्ट है आपके पास में क्वेश्चन, जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए सरकार ने किस समिति का गठन किया गया था? तो जलियांवाला बाग के जो हत्याकांड हुआ था उसमें किस समिति का गठन किया गया था? तो हंटर आयोग का गठन किया गया था। तो बच्चों कम समय में हम आपको ज़्यादा कंटेंट प्रोवाइड कराने की कोशिश करें, तो अगर आपको लगे वास्तव में कि ये आपके लिए हेल्पफुल है तो इसको लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Important Question है बच्चों ये, शेरे पंजाब किसका उपनाम है? तो बच्चों लाला जो लाजपत राय हैं उनका जो नाम उपनाम है वो शेरे पंजाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्योंकि ये पंजाब से आते थे और इनकी मृत्यु हो गई थी, जो अंग्रेज़ थे उन्होंने लाठी चार्ज कर दी थी, जिसके कारण इनके सर पर लाठियाँ लग गई थी, जिससे बहुत ज़्यादा ब्लड निकल गया था, खून निकल गया था, जिसके कारण इनकी मृत्यु हो गई थी बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वराज दल के अध्यक्ष कौन थे? तो बच्चों स्वराज दल के जो अध्यक्ष थे वो आपके मोतीलाल नेहरू थे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख, 1915 में काबुल में भारत की अस्थायी सरकार का अध्यक्ष किसे बनाया गया? तो बच्चों महेंद्र प्रताप को इनका अध्यक्ष बनाया गया था। बच्चों एक चीज़ बता दें कि हम कम समय में ज़्यादा कंटेंट आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, क्योंकि आपके एग्जाम बहुत नज़दीक हैं, ज़्यादा समय नहीं है। आप हमसे कनेक्टेड रहिए, क्योंकि हम सभी सब्जेक्ट के टॉपिक वाइज और चैप्टर वाइज और पूरी बुक का भी हम निचोड़ लेकर आएंगे, सभी के एमसीक्यूज़ कराएंगे, क्योंकि एमसीक्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। किस तिथि को पूर्ण स्वराज किस तिथि को पूर्ण स्वतंत्रता दिवस घोषित किया गया? तो बच्चों हम बता दें 1950 से 1947 से पहले ही जो पूर्ण स्वतंत्रता दिवस था उसको घोषित कर दिया गया था और वो डेट थी 31 दिसंबर 1929। और ये कहाँ पर? तो लाहौर में इसकी घोषणा की थी, रावी नदी के तट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल विभाजन के परिणाम स्वरूप किस आंदोलन की शुरुआत हुई? तो बंगाल विभाजन के परिणाम स्वरूप जो आपका आंदोलन था वो था स्वदेशी आंदोलन। और इस आंदोलन में क्या किया था, जो भी भारतीय लोग थे उन्होंने जो अंग्रेजी वस्तुएं थी उसका बहिष्कार किया था और इसमें कहा गया था कि हम अपने स्वदेश की जो देश में बनाई गई वस्तुएं उसी का प्रयोग करेंगे। तो सभी लोगों ने क्या किया था, जो भी अंग्रेजी बनाई वस्तुएं थी उसकी होली का दहन कर दिया था, उनको जलाकर राख कर दिया था। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। गदर पार्टी की स्थापना कब हुई? तो बच्चों अभी हमने आपको बताया कि गदर पार्टी की स्थापना कब की गई थी, तो 1913 में की गई थी। और अगर स्वराज पार्टी की कहेगा तो 1923 में। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना कब और किसने की? तो बच्चों बता दें जो आरएसएस है उसी की स्थापना पूछ रहा है, तो 1925 ईस्वी में हुई थी और वी हेडगेवार के द्वारा ये की गई थी। तो option B is the right answer. Next question, बम्बई में कांग्रेसी बम्बई में कांग्रेस समाजवादी दल की स्थापना कब हुई? तो ये कब हुई थी? तो 1934 ईस्वी में हुई थी। युद्ध कब हुआ था? तो बच्चों हम आपको बता दें जो प्रथम विश्व युद्ध था वो 1919 से 1914 से 1919 तक चला था और द्वितीय विश्व युद्ध कहेगा तो बच्चों याद रखना उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ चालीस तक याद रखिएगा, 1940, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, या 1919 से 1929 तक याद रखिएगा, 1919 द्वितीय विश्व युद्ध, पहले प्रथम विश्व युद्ध था 1914 से 1919 तक बच्चों, और द्वितीय विश्व युद्ध होगा 1919 से उन्नीस सौ उन, सॉरी उन्नीस सौ उनतालीस से, एक सेकेंड, उन, सॉरी उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ उनतालीस तक, ठीक है, 39 तक याद रखिएगा, दोनों इंपॉर्टेंट हैं, आपके पूछे जा सकते हैं। Next question, Rowlatt Act, Rowlatt Act कब पारित हुआ? तो 1919 में पारित हुआ था और इसी में आपका क्या हुआ था, जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। सिखों के दसवें और अंतिम गुरु श्री गोविंद सिंह का जन्म बिहार के किस शहर में हुआ था? तो बच्चों ये हुआ था पटना शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान शासक थे। तो बच्चों जो टीपू सुल्तान थे तो वो मैसूर के शासक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा गांधी ने साबरमती आश्रम की स्थापना किस वर्ष की थी? तो बच्चों हम आपको बता दें जो महात्मा गांधी थे वो साउथ अफ्रीका से 1915 में वापस आए और उन्होंने 1916 में क्या किया था, साबरमती आश्रम की स्थापना की थी। और 1916 में ही इन्होंने चंपारण सत्याग्रह किया था नील की खेती के विरुद्ध, और ये बिहार में हुआ था। तो बच्चों कैसा लगा ये सेशन? अगर अच्छा लगा होगा तो इसको लाइक कर दीजिएगा और आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आपको इसका PDF प्राप्त करना तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दिया। तो चलिए नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.